हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहोतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल लिमीजिनेट पर दोस्तो आज की वीडियो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन्ट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको प्यूपल एंड एंवारेमेंट के अंदर ऐसे कोश्चन दिखाने वाले हैं रिनीवल एैनर्जी से जो हर बार कोश्चन पेपर के अंदर आते हैं और इतने आसान होते हैं दोस्तो हम उनको बिल्कुल असानी से कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना मैं आपको एक एक कोशन दिखाऊंगा जो 2012 से लेके 2019 तक हर बार रिपीट हुआ है दोस्तो मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये वीडियो आप सभी के लिए आप ये ऐसा बिल्कुल कभी भी नहीं चाहेंगे और अगर ऐसा किसी भी दोस्त के साथ होता है तो बहुत ज्यादा दुख होता है हमें तो दोस्तो देर किस बात की इस दिपावली के सुब अवसर पर हमने आप सभी के लिए एक 20 डेस कोर्स निकाला है इस कोर्स में दोस्त जितने भी रिसर्च के कोर्शन आये वह हमने अलग कर रहे हैं इस तरीके से 10 की 10 यूनिट के हमने टॉपिक अलग कर रहे हैं दोस्तों उनको देखते आप बहुती अच्छे से अपने श्टडी कर सकते हैं इसके साथ हम आपको ठीकल नोर्स और वीडियो देखते हैं उनसे अगर हमें इन ऐसे कोर्शन का पता चल जाता है तो हम बिल्कुल असानी से अपना नेट प्लस ज्यार्फ कर सकते हैं और हर बार जो पांच या दस नंबर से रहते हैं वो डर हमारा बिल्कुल खतम हो जाता है तो अगर आप चाहे तो हमरा पेट ग्रूप जोइन कर सकते हैं हमें किस तरह से जोइन करना है वह यहांप यहां पे नंबर दिया हुआ है यह तरह से आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस करेस कोर्स के अंदर क्या क्या को सुविधाय मिलने वाले है इस पर ब्रजिश्टरेशन अभी से सुरू हो गया आप हमें जल्द से जल्द मैसेज किजी इसके उपर और हम आपको पूरा का पूरा प्रोसेस बता देंगे कि किस तरह से आपको रिजिस्ट्रेशन करना है कैसी आपको नोट्स मिलेंगे कैसी आपको वीडियो मिलेंगे यह देखे दोस्तों जून 2013 का कोश्चन पेपर है और इसके अंदर कोश्चन नंबर 45 इंडिया इस अराउंड इन्होंने इसका प्रतिशत पूछा हुआ कि नवी करणी उर्जा का जो टोटल एनरजी प्रडूस होती इंडिया में उसका कितना प्रतिशत है तो यह इन्होंने पूछा हुए दोस्तों इससे यह घुमा फिरा के काफी तरह के कोश्चन देते हैं इससे पर्सेंटेज से रिलेटिड वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा अभी आगे जो कोश्चन आने वाले हैं उनमें तो दोस्तों ये को टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जुरूरी है अभी हम आपको और कोश्चन दिखा रहा हूं जो यहां से रीपीट हुए ह बार बार और दोस्तों इसका मैं आपको नोट्स भी दे दूँगा जहांसे आप असानी से सभी कोश्चन कर सकते हैं यह देखिए दोस्तों दिसम्बर 2014 का कोश्चन पेपर है और इसके अंदर कोश्चन नंबर हमारा 41 है इसके अंदर देखिए निमल लिखित में से कौन सा नवी करनी है प्राकरतिक स्त्रोत नहीं है इन्होंने जो नेचरल रिसोर्स है वो पूछा वा कि कौन सा रिनिवल एनर्जी शोर्स नहीं है यह पूछा है और अगर हम इंगलिस के अंदर देखे तो यह रहा इसके अंदर विच ओव दा फलोविंग इस नोट रिनिवल किसी में लवन दे दिया किसी में साल्ट कौसंग लिख दिया ठीक है जानी की एक कौसंग को घुँमा फिरा कि उन्होंने पूछा हूँआ था और ये जो तीन कोशन पहले आये थे वो 2010 का जो कोशन पेपर हुए थे हमारे पहले के 2010 से पहले के जो कोशन पेपर हुए थे उन में ये कोशन आ चुका है काफी बार तो ये कोशन करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और और दिखा देता हूँ मैं आपको और किस तर प्रकट करता है यानि कि इन्होंने यहां पे भी इनका जो स्त्रोथ है वो पूछ लिया सोर्स है वो पूछ लिया कि कौन सा नभी करनी है स्त्रोथ है या नहीं और आगे हम देखते हैं अगर इंगलिस के अंदर ये कोशन देखे तो इसमें भी यही बात आपको दिखाई हैं तो आप नेचरल रिसोर्स अच्छे से कर लेना इसमें से कोशन आने की संभावना है और और देखते हम इसमें से किस तरह से कोशन रिपीट हुए है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए अब यह देखे दोस्तों दिसंबर 2015 का कोशन पेपर है और इसके अंदर टारगेट पूछा हुआ कि 2030 तक नवी करनी उर्जा का टारगेट है क्या है भारत सरकार का तो इसका जो अंसर दोस्तों 350 गीगावाट है और इसमें देखी इन्होंने यहां पे 2030 का पूछा हुआ है तो काफी बार यह 2022 का भी पूछ लेते हैं 2025 का पूछ लेते तो इन सभी का हमें पता होना जरूरी है और मैं बार बार कह रहा हूं कि इसका मैं नोट्स आपको दे दूँगा अभी मैं दिखाने वाला हूं उस नोट्स में सारे की सारी चीज़े कवर की हुई है तो चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं यह देखे जुलाई 2016 का कोशन पेपर है इसके अंदर कोशन नमबर 50 है इसमें कहें कि वर्स 2022 तक बायो मास्स से विद्यूत उत्पादन है तो सरकार का लक्षे है दोस्तों यह भी जो है हमारा रिनीवल एनरजी से ही रिलेटीड कोशन है इसमें भी इन्होंने टार्गेट पूछा है कि बायो मास्स से विद्यूत कर लेना अभी हम आपको नोट से दे दूँगां अगर आप इंगलिश में देखना चाहो तो यह कोशन यहां से इंगलिश में भी देख सकते हैं अभी यह देखिए दोस्तों अगस्त 2016 का कोशन पेपर है और इसके अभी देखिए दोस्तों कोशन नमबर 44 है इसमें इन्हों ने 2022 तक नवी करने उर्जा का जो target है वो पूछा हुआ है इन्होंने ठीक है दिए लक्षे रखा है यानिकि इन्होंने टार्गेट पूछा हुआ कि 2022 में क्या लक्षे रखा हुआ है सरकार ने तो दोस्तों यहां पे आप देख सकते कि पहले उन्होंने 2030 का पूछा हुआ था अब इन्होंने 2022 का पूछ लिया तो अगली बार हो सकता है 2025 का पूछ ले या 2028 का पूछ ले तो इनके बारे में हमें पता होना ज़रूरी है तो चलिए अब हम अगला कोशन पेपर देखते हैं अब ये देखिए दोस्तो हमारा है जनवरी 2017 का कोशन पेपर है इसके अंदर कोशन नमर 46 है कि भारत सरकार का लगूज जल विद्यूत प्रियोजना से वर्स 2020 तक पावर उत्पादन का लक्से अब देखिए दोस्तो वही ब जैसे कि पानी से कर सकते हैं हवा से कर सकते हैं और काफी तरह से हम प्रड्यूज कर सकते तो उन सभी का इन्होंने घुमा फिरा की पूछावा कभी और आगे हम देखते कि आगे किस तरह से कोशन रिपीट हुए इसमें से यह देखिए मैं आपको दिखा रहा हूं तो दोस् लगाई गामका मतलब यह दोस्तों जो कुछ स्टूडेंट का या लावाद में पता ने कौनसे सेंटर पर बहां पे दुबारा एकसाइम धार तो उस एक्जाम के बात करना हुए । देखेक तक हम नवी करणी अर्जस्तरोतों के दोहन के लिया भारत सरकार के लक्षों के अनुसार 2022 तक अब यह देखे इन्होंने 2022 का इन्होंने टार्गेट पूछ लिया यहां से आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से जो एक्जामीनर घुमा फिरा के कोशन दे रहा हूँ और एक चीज और देखे दोस्तों यहां पे इन्होंने विद्धुत उ देख सकते हैं इसके बाद देखे दोस्तों यही कोशन जुलाई 2018 में भी आया है रिनिवल एनर्जी से रिलेटिड और इस तरह का जो कोशन है ना दोस्तों जो सीरीज में लगाने का यह करीब 3-4 वार पहले आ चुका है यह 2015 में भी आया था 2010 में भी आया था नो में भी आय अंचिएबिय आ सब्श्ucharist Census ceremony दोस्तों यह हम आपको बहुत अच्छे त्रीके से करवाओंगा कि किस तरह से हमरी करना है अभी मंग्रोचाइब और कीड़ आके कुस तरह से पिस तरह से कुश्छन आते आगे थिए दूस्तों यह दिसंबर 2008 का कोश्छन पेपर है इसके अंदर यह देखिए source of renewable power which can we develop with minimum cost is यानि कि renewable energy के अंदर ऐसा कौन सा source है जो बहुत कम cost के उपर develop किया जा सकता है तो इसके अंदर बायो मास है दोस्तों तो यहां से आप देख सकते कि कितने question आ रहे हैं और कितने असान तरीके से हमसे पूछ रहे हैं और दोस्तों हमने इसके उपर पूरा notes भी बना रखाई यह आप देख सकते कि नवी करनी उर्जया यानि कि renewable energy क्या होती ही आप देख सकते हैं पर यह जो पूरा का पूरा notes है दोस्तों यह मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से करवाँगा अपनी जो next video होगी उसमें करवाँगा दोस्तों क्योंकि अकर इस वीडियो में करवाने लग गया तो यह वीडियो बहुत ज्यादा लंबी बन जाएगी तो अगली जो वीडियो होगी दोस्तों हमारी उसके अंदर मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से करवाँगा कि जो 2022 के अंदर क्या लक्षे रखा गया है यह मैंने चार्ट दिया हुआ है यहाँ पर यह दी हुई है दोस्तों तो बहुत कुछ होने वाला है नेक्स्ट वीडियो में और दोस्तों अगर आपको यह नोट्स चाहिए तो आप हमारा पेड़ ग्रूप भी जोइन कर सकते हैं हम आपको पेड़ ग्रूप के अंदर 2012 से लेके 2019 तक old paper PDF देते हैं जैसे कि आपने देखा कि हमने यहाँ पे environment की अलग बना रखी है यानि कि environment से जितने वी question आये हैं वह हमने अलग कर रखे हैं टीचिंग से अलग कर रखे हैं तो उन से आपको बहुत अच्छे तरीकी से पता चल जाता है कि ऐसे कौन से question है जो बार- असानी से अपना net plus grf qualify कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप चाहे तो हमारा paid group join कर सकते हैं और paid group join करने के लिए जो number नीचे दिया हुआ है इस पे आप हमें message कीजिए आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी और दोस्तो अभी दिपावली के उपर एक सुभ और दोस्तो अभ आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का बटन जरूरत वाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो उसको सानी से देख सकें थेंक्यू दोस्तों